साथियों, जब भारत में अर्थात हिंदुस्तान में जब मंदिरों की बात आती है तो अचानक औरंगजेब का नाम आ जाता है। साथियों, कुछ लोग भारत में औरंगजेब को बादशाह समझते हैं और बादशाह कहते हैं और कहते हैं कि औरंगजेब ने हिंदुस्तान पर राज किया। साथियों, राज करना तब कहते हैं जब राज्य की बहुसंख्यक प्रजा राजी हो। अगर हिंदुस्तान की बात करें तो हिंदुस्तान में बहुसंख्यक हिंदू ही रहा है और बहुसंख्यक हिंदुओं को राजी करना था, लेकिन साथियों, औरंगजेब ने हिंदुओं को ही मिटाया, उन्हीं को निशाना बनाया, उनकी सभ्यता नष्ट की, संस्कृति नष्ट की, उनके इबादतगाह तोड़े। औरंगजेब ने हिंदुस्तान में अरब के मजहब को राजी किया। इसलिए साथियों, हम कह सकते हैं कि वो मुस्लिमों का बादशाह तो हो सकता है, लेकिन न तो उसने पूरे हिंदुस्तान में सभी जगह एक साथ राज्य कर पाया और न ही हिंदुओं ने उसे कभी स्वीकार किया। इसी कब्जेदारी के चक्कर में ही उसकी मौत हुई। औरंगजेब कब्जा करने की लड़ाई ताउम्र लड़ता रहा, लेकिन पूरे हिंदुस्तान को कभी गुलाम नहीं बना पाया। अंत में एक एक पैसे को मोहताज होकर मर गया। अंग्रेजों के समय में भी भारत में अनेक हिंदू रियासतें थीं, इसलिए मुगलों को हिंदुस्तान का बादशाह कहना झूठ के सिवा कुछ नहीं है। उसका सपना पूरे हिंदुस्तान को गुलाम बनाना था, जो वो कभी पूरा नहीं कर सका। साथियों, औरंगजेब ने भारत के कुछ हिस्सों पर सोलह से 1707 तक कब्जा किया। उसने भारत में अपने कब्जे की जगहों पर लगभग 1000 से अधिक हिंदू मंदिरों को तोड़ा, नष्ट किया और उन्हें तोड़कर वहां मस्जिद बनवाई। मासीर-ए-आलमगिरी के इस्लामी रिकॉर्ड में कहा गया है कि 9 अप्रैल सोलह को औरंगजेब ने एक फरमान जारी किया था, जिसमें सभी प्रांतों के गवर्नरों को, जो मुसलमान थे, उनको हिंदुओं के स्कूलों और मंदिरों को ध्वस्त करने को कहा गया था, आदेश दिया गया था।
साथियों, यहाँ हम हजारों मंदिरों की बात तो नहीं कहेंगे, लेकिन कुछ मंदिरों की चर्चा करेंगे जो भारत के प्रसिद्ध मंदिर थे। इसमें साथियों पहला नाम आता है काशी विश्वनाथ का मंदिर। साथियों, उन्नीस सोलह सौ उनहत्तर में औरंगजेब ने काशी विश्वनाथ मंदिर को तोड़ने का फरमान जारी किया था। मंदिर को ध्वस्त किया गया और ध्वस्त करके यहाँ ज्ञानवापी नाम की मस्जिद बनाई गई। अगर आप मंदिर के अवशेष को आज भी ध्यान से देखें तो उसकी नींव, उसके खंभे और जो मस्जिद से लगा हुआ पीछे का हिस्सा है, उस हिस्से को देखें तो आप आसानी से समझ सकते हैं कि एक मंदिर के ऊपर ही मस्जिद की टोपी पहनाई गई है। साथियों, दूसरा नाम है केशवदेव मंदिर का, जो जनवरी 1670 में गिराया गया था। औरंगजेब की कार्रवाई राजनीतिक रूप से भी प्रेरित हो सकती है, क्योंकि जिस समय मंदिर को नष्ट किया गया था उस समय उसे मथुरा क्षेत्र में बुंदेलों के साथ-साथ जो जाट विद्रोही हैं उनके साथ भी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा था। साथियों, तीसरा मंदिर है विजय मंदिर। बीजा मंडल, जिसे विजय मंदिर के नाम से जाना जाता है, विदिशा जिले के मुख्यालय में स्थित है। ग्यारहवीं शताब्दी में बने इस मंदिर को सोलह में नष्ट कर दिया गया था। इसके विध्वंस के बाद मुगल सम्राट औरंगजेब ने इस जगह पर आलमगीरी मस्जिद का निर्माण कराया। साथियों, विश्वनाथ मंदिर, जिसे विश्वेश्वर मंदिर भी कहा जाता है, वो बनारस की मस्जिद का निर्माण औरंगजेब ने विश्वेश्वर मंदिर की जगह पर करवाया था। वो मंदिर हिंदुओं के बीच बेहद पवित्र था। इसी जगह पर उन्हीं पत्थरों से औरंगजेब ने एक ऊंची मस्जिद का निर्माण कराया था। साथियों, अगर आंध्र प्रदेश की बात करें गोलकोंडा नामक जगह की, तो गोलकोंडा पर कब्जा करने पर औरंगजेब ने अब्दुल रहीम खान को हैदराबाद शहर का गवर्नर बना दिया था, जिसने हिंदुओं की प्रथाओं, मंदिरों को नष्ट करने और उनकी साइटों पर मस्जिदों का निर्माण करने का आदेश दिया गया था।
साथियों, अगर बात करें पंजाब के सरहिंद की, तो जो सरहिंद के सरकार के एक छोटे से गांव में एक सिख मंदिर को तोड़कर एक मस्जिद में बदल दिया गया था। इसके लिए एक इमाम को नियुक्त भी किया गया था, जिसे साथियों बाद में मार दिया गया। सोमनाथ के मंदिर के विषय में तो आप बहुत कुछ जानते हैं। सोमनाथ मंदिर को दो बार औरंगजेब के शासनकाल में भी तोड़ा गया। पहली बार मंदिर को 1665 में ध्वस्त किया गया, लेकिन औरंगजेब ने पाया कि हिंदू फिर भी वहां पूजा कर रहे थे। इसके बाद उसने सेना को लूट और नरसंहार करने के लिए भेजा। 1719 ईस्वी में इनायतुल्ला ने औरंगजेब के पत्रों और आदेशों का कलेक्शन बनाया था। इसमें औरंगजेब के शासनकाल के 1699 से 1704 के वर्षों का जिक्र है। साथियों, मुस्लिम बादशाह, जिनको मुसलमान बादशाह कहते हैं, लेकिन हिंदू उन्हें हमलावर समझते हैं, उन्होंने मूर्ति पूजकों हिंदुओं से वो नफरत करते थे, इसलिए भारत के लाखों मंदिरों को तोड़कर और उनमें रखे हुए धन को लूटकर व मूर्तियों को तोड़कर उनके ऊपर मस्जिदों का निर्माण कराया। आप अच्छी तरह से जानते हैं कि मुगल भूखे नंगे लुटेरे थे। ये भारत आए, इनके पास ऊंटों और तलवारों के सिवा कुछ नहीं था। उनका काम लूट से अपना काम चलाना था और लूट से ही उन्होंने अपना काम चलाया। हिंदू मंदिरों में अथाह सोना था, कीमती पत्थर थे, चांदी थी, जिसे भरपूर उनके द्वारा लूटा गया। इतना ही नहीं बल्कि लाखों करोड़ों हिंदुओं सिखों को भी तलवार की नोक पर जबरन मुसलमान बनाया गया और जो मुस्लिम बनने के लिए तैयार नहीं हुए उन हिंदुओं का कत्ल कर दिया गया। साथियों, जो मुस्लिम बन गए उनको कई तरीके की सहूलियतें भी दी गई। कुछ तो साथियों डर कर मुसलमान बन गए और कुछ सहूलियतों के लालच में मुस्लिम बन गए थे। साथियों, इसमें एक बहुत बड़ी और भारी संख्या ऐसे नाम के मुसलमान जो केवल नाम से मुसलमान बने ताकि वो मुस्लिमों से अपना बचाव कर सकें। आज भी साथियों, अगर आप उन्हें देखें तो वो नाम के ही मुस्लिम हैं। उनकी परंपरा हो या और तौर तरीके हो, वो सारे के सारे हिंदुओं के समान ही हैं। और साथियों, जिनमें अधिकांश आपको कबीरपंथी नास्तिक जैसे मिलेंगे, जिनको आजकल कुछ लोग पसमानदा मुसलमान भी कहते हैं।
साथियों, अगर आपको अपना बचाव करना है तो ये हिंदुस्तान के हिस्से हमेशा इसी तरह विदेशी मजहब के लोग काटते रहें, कब्जा करते रहें, अपनी सभ्यता फैलाते रहें, डराते रहें, पत्थर मारते रहें, कत्ल गारत करते रहें। हिंदू बहुसंख्यक था, फिर भी वो अपना बचाव नहीं कर पाया, क्योंकि साथियों एक समय ऐसा भी आया कि मुस्लिम लीग ने जो दलित थे उनको अपने साथ मिलाकर अपनी ताकत मजबूत करने का प्रयास किया। इस तरह उसने हिंदुओं को आपस में बांटा। आज समय है कि अपने जाति भेद, इन तमाम मतभेदों को छोड़कर अगर अपने अस्तित्व को बचाना है तो सारे हिंदुओं को एक साथ एक आवाज पर खड़ा होना पड़ेगा अपने अस्तित्व की रक्षा के लिए, और कहना पड़ेगा कि गर्व से कहें हम हिंदू हैं। अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।